हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। आज हम curve tracing के बारे में पढ़ेंगे और curve tracing कैसे करते हैं किसी कर्व का। मान लिया हमने हमारे पास ये कर्व है, इसका ट्रेसिंग कैसे करें इसके बारे में बताऊंगा। और इससे पहले कौन कौन से प्रोसेस है, कौन कौन से स्टेप है, इसके बारे में बताऊंगा। curve tracing करने के लिए क्या क्या चाहिए हमें। सबसे पहले curve tracing करने के लिए इसकी सिमेट्री चाहिए। सिमेट्री चार प्रकार की होती है इसी कर्व की। और इसके बाद में हमें ओरिजिन पता करना है कि ये कर्व ओरिजिन से पास हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसके बारे में बताना पड़ेगा। इसके बाद में हमें ये टेंजेंट लाइन भी बतानी पड़ेगी तीसरे स्टेप में। चौथे स्टेप में एसिम्प्टोट और पांचवें स्टेप में इंटरसेक्शन विद एक्सिस और छठे स्टेप में रीजन ऑफ एग्जिस्टेंस और सातवें स्टेप में इसकी फिगर ड्रॉ करना है। और अभी मैं बता देता हूँ। सबसे पहले हमें फंक्शन एक्स वाई दिया है, कोई भी मान लिया एक्स वाई फंक्शन है, इसकी वाई की जगह माइनस वाई भी रखे तो भी सेम ही आए। इसका मतलब ये फंक्शन एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल कर्व है। तो एक्स एक्स एक्सिस के सिमेट्रिकल होने का इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें वाई स्क्वायर में होना चाहिए, इवन होना चाहिए घात इसकी, ताकि ये वाई की जगह माइनस वाई भी रखे तो सेम आए। हम्म, तो इसका कर्व कैसे बनेगा, इस तरह ही बनेगा वाई स्क्वायर की तरह एग्जाम्पल के रूप में। और अब मैं बात करूंगा एक्स की जगह माइनस एक्स रखा जाए तो क्या होएगा। यदि माइनस एक्स रखा जाए तो भी ये वाई एक्सिस के सापेक्ष सिमेट्रिकल होगी। इसका मतलब एक्स की घात या पावर इवन में होनी चाहिए, इवन में होगी तब मान लीजिए ये एग्जांपल ले लिया हमने पैराबोला का। तीसरी है एक्स वाई की जगह, दोनों की जगह माइनस एक्स और माइनस वाई रखे, इसका मतलब एक्स भी इवन होना चाहिए पावर और वाई की पावर भी इवन होनी चाहिए, तब ये सेम रहेगी। इसका मतलब ये ओरिजिन से पास होगा, ओरिजिन के सापेक्ष इसकी सिमेट्रिकल होगी। और अब आगे बात करते हैं एक्स वाई, एक्स की जगह वाई लिखे, वाई की जगह एक्स लिखे, इसका मतलब ये y is equal to x की सिमेट्रिकल होगी इसमें। और दूसरी बात, दूसरा पॉइंट है ओरिजिन, एक्स और वाई, एक्स की जगह जीरो वाई की जगह जीरो रखे और ये सेटिस्फाई होगा ये पॉइंट, इसका मतलब ये ओरिजिन से पास होगा। और तीसरा पॉइंट है origin tangent line, tangent line least power को जीरो के बराबर रखे, हमको याद करनी है इसकी टेंजेंट लाइन, आगे करेंगे एग्जाम्पल में। तो दो रियल अलग अलग पॉइंट आए एक्स और वाई की वैल्यू, इसका मतलब क्या हुआ, वो नोडल पॉइंट है, और इमेजिनरी पॉइंट आए तो कॉन्जुगेट पॉइंट, ये टू रियल रेसिप्रोकल आए, तीन अलग अलग पॉइंट आएंगे। चलो आगे बात करें, चौथा पॉइंट है एसिम्प्टोट। एसिम्प्टोट क्या होता है, अब पिछले वीडियो में मैंने बता दिया, ये स्ट्रेट लाइन होती है जो किसी कर्व को इन्फाइनाइट पर टच करती है, इसकी हमें इक्वेशन निकालनी है। पांचवा पॉइंट है हमारे पास इंटरसेक्शन विथ एक्सिस, ये भी मतलब एक्स की जगह जीरो रखे वाई की वैल्यू निकालनी है, वाई की जगह जीरो रखे एक्स की वैल्यू निकालनी है। और अब की बार रीजन ऑफ एक्सिस्टेंस को छठे पॉइंट में, और छठा पॉइंट में रीजन ऑफ एक्सिस्टेंस एक्स की जगह माइनस ए रखे, जीरो रखे, ए रखे, टू ए रखे, इस तरह वाई की वैल्यू आएगी और उनसे हम ग्राफ बनाएंगे। चलो उसका एग्जाम्पल कर लेते हैं।